इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Article 126 के बारे में। Article 126 बताता है कि Chief Justice of India जो होगा, जो supremecourt का चीफ जस्टिस होगा, जो इंडिया का चीफ जस्टिस होगा, उनका अपॉइंटमेंट कब होगा और कैसे हो सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले ये है कि जब भी Chief Justice of India का जो सीट है वो अगर खाली होगा या फिर Chief Justice of India जो है अपना परफॉर्म, अपना ड्यूटी को परफॉर्म नहीं कर पा रहे या फिर वो एबसेंट है किसी भी कारणवश, तो उनके जगह पर एक दूसरे चीफ जस्टिस को अपॉइंट किया जा सकता है या फिर किसी और जो जज होगा कोर्ट का, supremecourt का, उसको बोला जाएगा कि फ़िलहाल के लिए आप supremecourt का फंक्शंस पूरा कर दीजिए, क्योंकि supremecourt का जो जज है वो मतलब जो अपना सीजेआई चीफ जस्टिस है वो फ़िलहाल एबसेंट है, तो आप उनके जगह पर सारा काम कर दीजिए, ठीक है। नहीं तो प्रेसिडेंट जो है वो क्या करेंगे, एक नया supremecourt का चीफ जस्टिस को अपॉइंट कर देंगे। अब वो कैसे करेंगे, जो नॉर्मली जो आजकल कन्वेंशन बना हुआ है उसके अनुसार जो चीफ जस्टिस का जो अपॉइंटमेंट होता है ना, वो supremecourt के जो टॉप सबसे Seniormost जजेस होते हैं उनसे पूछ करके एक बार बना करके एंड then जो चीफ जस्टिस है वो अपना रिकमेंडेशन प्रेसिडेंट साहब को देता है और फिर प्रेसिडेंट साहब अपना उस, उसी अनुसार नॉर्मली फैसला ले लेते हैं कि ये जो है नया चीफ जस्टिस बनेंगे और फिर उसका जो है वो आ, जो शपथ है वो शपथ लिया जाता है, ठीक है। तो इस तरह नया चीफ जस्टिस का आ, एक तरह से क्या होता है, शपथ ग्रहण होता है और अपॉइंटमेंट होता है, ठीक है। तो ये है Article 126 एंड इस आर्टिकल में बस इतना ही। एंड आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, तो अगर अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, कुछ भी पूछना हो बताना हो तो कमेंट करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you very much.